भारत की सेकुलरिज्यम के पर चर्चागर करनी है तो मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ आज और गंबेरता से बात करना चाहता हूँ भारत का सेकुलरिज्यम इसलिए नहीं है कि समिधान के अंदर उस सब्द जोड़ दिया गया है भारत हजारों साल से सर्वपंत संभवाव इस तत्वग्यान से जुड़ा हुआ है भारत ही दुनिया में एक देश है जिसकी फिलोसोफी कहती है एकमसत विप्राहा बहुता वधनती सत्य एक है जानकार लोग उसको अलग-अलग रूप में प्रस्तूप करते हैं भारत ही एक देश है जो कहता है सरवे अपी सुखिना संतु सरवे संतु निरामया सरवे भधराने पस्चनतु मा कस्ति दुख भागवे भारत कभी यह नहीं कहता हिंदू सुखेन सुखियर अज़नें कहता है भारत सब के लिए सोचने वड़ा देश है और भारत का हजारों साल का इतिहार ने की हिंदुस्तान में कभी तलवार ले करके कभी दुनिया के विचार पर संप्रदाय पर समाइक पर हमला नहीं बोला है विच्तारवात यह भारत की बलड में नहीं है उस भारत को बिन सम्रदाय शिखाने की कोशिच है नहां करनी चाहिए न किसी और ने करनी चाहिए जो लोग भारत की बिन सम्रदाय ताके नाम पर कल बयाम भाई जी की है मैं हौन फारुक साब BjornAND में से पूच रहा जाता है भारत की बिन समर्दायक्ता के ताकत इतनी जोड़दार है और यह हमारी रगों में है सिर्फ सम्विदान में नहीं हमारी रगों में है हम सर्व समावेशक हैं यह देश ऐसा है जो प्रकृती की भी पूजा करता है पैड की भी पूजा करता है, पानी की भी पूजा करता है, यहां कोई पराया हो यह नहीं सकता, पुरे ब्रह्मान को अपना मानता है, पुरे विश्व को परिवार मानता है, यह समाज है, और उस समाज में अगर इस प्रकार की भाषा बोली जाए, कभी कबार कोई घटना घट सबसे बड़ी चोट गहरी चोट अगर कहीं पड़ी है तो कश्मीर में पड़ी है और वो भी सिमान फारुग अबदला जी आपके पिताजी की राजनीती के चलते हुआ है इस दे श में कश्मीर एक है जहां से पंडितों को धर्म के अधार पर निकाल दिया गया जो सुफी परंपरा की भूमी थी उसको आपने नीजी राजनितिक स्वात के लिए संपरदाय के रंग से रंग दिया है और इसलिए आप को बयान करने वालों को मोदी को वोड़ देने वालों को दर्या में डुबोने की बात करते हो पहले आपके पिता जी आप आपका बेटा कश्मीर की राजनितिको सारी दुनिया में कोमी रंग देने का पाप कश्मीर की धर्ती पर आपने किया है कश्मीर ये सुफी परंपरा की धर्ती है को कश्मीर किस सर्वसमाविश की धर्ती थी उसको ये दाल रगाने का काम आपको शोआ नहीं देता है इस प्रकार की बियान बाई और अगर दूमना है तो किसने डूमना चाहिए जड़त दर्पन में पना चैरा देख लो आपके पित उनके मुह में शौभा नहीं देता हैं हम चूप हैं इसका मठलब यह नहीं है कि जो अचा है वो भारत की हजारों साल की महान सांसकुर्थिक विरासत को आए दिन चोट पहुंचाते रहें यह शौभा नहीं देता हैं उनको हम आज भी हमारे संसकारों के कारण हमारे ब्लड के कारण राजरीति के कारण नहीं राष्ट बख्धी के कारण कहते हैं भारत सर्वपन्थ सम्भाव का मार ही बारत के लिए श्रेष्ट मार गया है वोट बेंग की राजनीती नहीं, विकास की राजनीती ही भारत के लिश्ट है, यह हमारा कमीटमेंट है, सबका साथ, सबका विकास, और हम उसी मुंत्र पर चलेंगे, फारुक अब्दुला साथ जैसे कितने ही लोग, अनाप सनाथ बाते करें, इससे गाड़ी डिरल होने वाल कि बाने ही झाले ही.